हाय एवरीवन, आज की हमारी जो रेसिपी है ना वो आपके चेहरे का ग्लो बढ़ा देगा, आपका जो हेयर है वो ग्रोथ करने में मदद करेगा और आपके हेल्थ के लिए भी बहुत बेनिफिट है इस आंवले का। तो आज हम बनाने जा रहे हैं आंवले का इंस्टेंट अचार। तो मैंने यहाँ पर आठ आंवला लिया है जिसको मैं बॉईल करूँगी। मैं इसको पंद्रह मिनट तक बॉईल करूँगी जब तक कि आंवला का जो गुठली और आंवला दोनों अलग अलग ना हो जाए। आप बॉईल करने की जगह इसको कुकर में भी सीटी लगा सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा वो ओवर कुक हो जाएगा तो फिर अचार अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए हमें ओवर कुक नहीं करना है, इसीलिए मैं यहाँ पे बॉईल कर रही हूँ। तो देखिए मेरा जो आंवला और गुठली है दोनों अलग अलग हो गया है। फ़िलहाल अभी ये गर्म है, इसीलिए जब ये ठंडा होगा तब मैं इसको निकाल के दिखाऊँगी। तो तब तक क्या करते हैं, मसाला बनाते हैं। तो मसाले में मैंने यूज़ किया है कलौंजी लिया है आधा चम्मच, अजवाइन लिया है एक चम्मच, दो चम्मच जीरा लिया है, एक चम्मच सौंफ लिया है, मस्टर्ड सीड लिया है आधा चम्मच और इलायची का पाउडर लिया है आधा चम्मच और धनिया का शीड लिया है आधा चम्मच। इन सबको मिक्स कर देंगे। तो हमारा आंवला जो है अब ठंडा हो गया है, तो मैं इसको एक एक करके निकाल लेती हूँ। तो देखिए कितना आसानी से निकल रहा है। अगर आप कुकर में भी बॉईल करना चाहते हैं या तो उसको उसमें भी आप बॉईल कर सकते हैं, बट ध्यान रखिए कि ज़्यादा सीटी नहीं लगाइएगा, नहीं तो क्या होगा ना, अचार नहीं बनेगा, चोखा बन जाएगा, तो फिर उसका टेस्ट उतना अच्छा आएगा नहीं। पहले के टाइम में लोग इसको बहुत बहुत दिन तक धूप लगाता था तब जाके अचार बनता था। तो अब हम यहाँ पे इंस्टेंट अचार बना रहे हैं जो कि आप बना के दो तीन महीना रख भी सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा रखना हो तो आप फ्रिज में रख दीजिएगा। उसके बाद हमने जो मसाला मिक्स किया था वो हमें यहाँ पे भूनना है। तो हमें इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, जब तक खुशबू आए तभी तक भून के इसको मैंने ठंडा कर लिया है। अब इसका पाउडर बना लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे पाउडर बना लिया है। तो पाउडर कैसे बनाना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, मीडियम साइज़ का रखना है बस। उसके बाद एक कढ़ाई लेना है। कढ़ाई में हमें सरसों का तेल लेना है। सरसों का तेल ना हमें ज़्यादा लेना है और ना ज़्यादा कम लेना है, इतना लेना है कि आंवला उसमें डूब जाए। तो जितना भी आंवला मैंने बॉईल किया था वो मैं इसमें डाल दूँगी और हरी मिर्ची मैं ऐड कर रही हूँ और अदरक, मैंने अदरक को पीस दिया है वो इसमें ऐड कर देंगे। अदरक डालने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है, तो आप यूज़ करके देखिएगा। उसके बाद हमने जो मसाला बनाया था वो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ, एक ही बार में नहीं डालती वरना क्या ज़्यादा हो जाएगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा, इसीलिए। तो मैंने यहाँ पे टोटल दो चम्मच मसाला यूज़ किया है। उसके बाद एक चम्मच हल्दी का पाउडर यूज़ किया है, साथ साथ स्वाद अनुसार नमक डाला है। इन सबको मिक्स कर देंगे और हमारा जो आंवले का इंस्टेंट अचार बनके रेडी हो गया है। तो देखिए कितना चटपटा लग रहा है खाने में। आप भी खाइए और सबको बना के खिलाइए। तो ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो, इजी लगी हो, तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे।